नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सेवन की NCERT History के चैप्टर नाइन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आया हूं। आज के इस चैप्टर का नाम है क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण। मध्यकाल में जो हमारे भारत देश में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार की संस्कृतियों का निर्माण हुआ है, उस पर आधारित आज का ये चैप्टर है और इसी पर आधारित आज के कुछ प्रश्न हैं। ठीक है, तो आज के ये चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है और सभी प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, तो पूरा वीडियो देखिएगा और साथ ही साथ लाइक शेयर कमेंट भी कर दीजिएगा, क्योंकि जब आप किसी प्रश्न पर कमेंट करते हैं तो आप प्रश्न पर कमेंट तभी कर पाएंगे जब आप उस प्रश्न को पूरा समझ जाएंगे। तो आप लोगों से एक अनुरोध रहता है कि जब आप प्रश्न को समझा करें तो उस पर कुछ ना कुछ टिप्पणी जरूर कर दिया करें, क्योंकि आप जब किसी प्रश्न पर कोई टिप्पणी करेंगे तो वो प्रश्न आपके दिमाग में बैठ जाएगा। और ये एक जो है तो नुस्खा होता है आपको प्रश्न याद करने का। कुछ लोगों को याद नहीं होते हैं चीजें, तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको ये प्रश्न है, ये चीज है, ये जल्दी याद होंगी। ठीक है, इसके बाद में आप अगर एक बार इसको और पढ़ेंगे जाकर के तो ये याद हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर आपने पीछे के Videos को नहीं देखा है तो उनको भी देखिएगा, जिसमें क्लास सेवन की हिस्ट्री में अगर देखा जाए तो चैप्टर वन से लेकर के एट तक के सभी Videos आ चुके हैं। इसमें हमने काफी सारे मध्यकालीन भारत के इतिहास के प्रश्नों को डिस्कस किया है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है कि चेर शासकों ने अपने अभिलेखों में किस लिपि एवं भाषा का प्रयोग किया। तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात मलयालम भाषा का प्रयोग किया है। और इसके बारे में यहाँ पर दिया जा रहा है कि महोदयपुरम का चेर राज्य प्रायद्वीप के दक्षिण पश्चिम भाग में, जो कि आज ये केरल राज्य का एक हिस्सा है, वहां पर नवीं शताब्दी में स्थापित किया गया था और संभवतः मलयालम भाषा एवं जो लिपि है ये इसी इलाके में बोली जाती थी। और शासकों ने मलयालम भाषा एवं लिपि का प्रयोग अपने अभिलेखों में भी किया है और वस्तुतः इस भाषा का प्रयोग उपमहाद्वीप के सरकारी अभिलेखों में किसी क्षेत्रीय भाषा का प्रयोग से सबसे पहले के उदाहरणों में मिलता है। अर्थात यहाँ पर जो ये महोदयपुरम राज्य, महोदयपुरम जगह है केरल में, यहाँ पर अगर आप अभिलेख देखेंगे वहां के जाकर के इतिहासकारों ने जो देखे हैं उनसे पता चला है कि जो मलयालम भाषा है ये यहाँ पर सबसे पहले विकसित हुई थी और इसी के आधार पर वहां के जो भी अभिलेख हैं वो प्राप्त हुए हैं, वो इसी भाषा में लिखे गए हैं। ठीक है, अब इस प्रश्न से आप लोग टिप्पणी करना शुरू कीजिएगा और यहां से आप लोग आंसर भी दिया करें। क्वेश्चन नंबर दो आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित दिए गए दो कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन दिया जा रहा है केरल के मंदिर रंगमंच जिसकी परंपरा एक युग तक खोजी जा सकती है, संस्कृत के महाकाव्यों पर आधारित था। और दूसरा कथन है मलयालम भाषा की पहली साहित्यिक कृति संस्कृत की ऋणी है। अब इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में।
ठीक है, अब आप लोग आंसर दिया करें कमेंट बॉक्स में और टिप्पणी भी किया करें। मैं बार बार नहीं बोलूंगा क्योंकि अगर बार बार बोलूंगा तो वीडियो थोड़ा सा ज्यादा बड़ा हो जाएगा और इसमें आपको मटेरियल कम मिलेगा। ठीक है, तो इसका उत्तर मैं आपको देता हूं। इसका उत्तर होगा उपरोक्त तो दोनों कथन सत्य हैं। ठीक है, अब सत्य कैसे हैं तो इसको भी देखिएगा। मलयालम भाषा की पहली साहित्यिक कृतियां जो कि आज से लगभग बारहवीं शताब्दी की बताई जाती हैं, अर्थात काफी वर्ष पहले की हैं, ये प्रत्यक्ष रूप से संस्कृत की ऋणी है। संस्कृत की ऋणी का मतलब है इसका उदय संस्कृत से ही हुआ है और साथ ही साथ चेर लोगों ने संस्कृत की परंपराओं को भी से भी बहुत कुछ ग्रहण किया है। अर्थात एक बात तो आपको माननी पड़ेगी कि संस्कृत एक ऐसी भाषा है जिससे सभी भाषाओं का उदय हुआ है, चाहे वो मलयालम हो, तेलुगु हो, तमिल हो, कन्नड़ हो, उर्दू हो, हिंदी हो। क्यों? क्योंकि देखिएगा संस्कृत से मलयालम का, अब एक आप ऐसे समझ सकते हैं कि संस्कृत से मलयालम का उदय हुआ, ठीक है, अब मलयालम से किसी और भाषा का उदय हुआ, तो अगर आप देखेंगे और इस भाषा से इसका उदय हो गया तो इसका मेन जड़ कहाँ जाएगी? मेन जड़ तो जाएगी संस्कृत के पास ना। तो अगर देखा जाए तो संस्कृत ही सभी भाषाओं की जननी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है मणिप्रवालम क्या है? ऑप्शन ए नृत्य शैली, ऑप्शन बी निर्माण कार्य शैली, ऑप्शन सी चित्रकला शैली, ऑप्शन डी भाषा शैली। अब इन चारों कथनों में से जो कथन सत्य होगा, अर्थात जो ऑप्शन सही है वह ऑप्शन डी, अर्थात मणिप्रवालम एक भाषा शैली है। अभी किस प्रकार की भाषा शैली है ये समझना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चौदहवीं सदी का एक ग्रंथ जिसका नाम है लीला तिलकम, जो कि व्याकरण तथा काव्य शास्त्र विषयक है, मणिप्रवालम शैली में लिखा गया है। ठीक है, अगर आप इस ग्रंथ को लेकर के देखेंगे इसमें तो इसमें आपको मणिप्रवालम शैली मिलेगी। ठीक है, और मणिप्रवालम शैली का शाब्दिक अर्थ होता है हीरा और मूंगा। ठीक है, मणि मतलब हीरा और प्रबालम मतलब इस यहाँ पर अर्थ जो दिया जा रहा है मूंगा। ठीक है, तो दिया जा रहा है कि हीरा तथा मूंगा इसका अर्थ है। और यहाँ देखा जाए तो यहाँ दो भाषाओं संस्कृत और क्षेत्रीय भाषा के साथ साथ प्रयोग को संकेत करते हैं करता है। ठीक है, जो मणिप्रवालम शैली है ये संस्कृत और जो वहां की क्षेत्रीय भाषा थी इन दोनों को मिलाकर के मणिप्रवालम शैली को बनाया गया, अर्थात हीरा और मूंगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि पुरी जगन्नाथ पुरी जगन्नाथ मंदिर कहाँ है? Option A Tamil Nadu, option B Bihar, option C Uttar Pradesh, option D Orissa. अब इन चारों में से कौन सा कथन सत्य, सॉरी कौन सा ऑप्शन सही है उसको जल्दी से बताइएगा कमेंट बॉक्स में। आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को रोक लिया करें, मैं इसका आंसर आपको बताता हूं। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, अर्थात पुरी का जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा में अवस्थित है। कहां पर अवस्थित है? उड़ीसा में। ठीक है, ये जानना आपके लिए बेहद आवश्यक है कि ये उड़ीसा में अवस्थित है। और जगन्नाथ शब्द का जब जगन्नाथ का जो शाब्दिक अर्थ है वो है दुनिया का मालिक, ठीक है। जगन्नाथ, जग मतलब दुनिया और जगन्नाथ मतलब होता है दुनिया का मालिक, ठीक है। और जो इनको विष्णु का पर्यायवाची भी कहा गया है, ठीक है, विष्णु का पर्यायवाची बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। उपरोक्त तो दो कथन दिए जा रहे हैं और आपको बताने हैं। तो पहला कथन है जगन्नाथ मूलतः एक स्थानीय देवता थे जिन्हें आगे चलकर विष्णु का रूप मान लिया गया। दूसरा कथन दिया जा रहा है कि आज भी जगन्नाथ की काष्ठ प्रतिमा स्थानीय जनजातीय लोगों द्वारा बनाई जाती है। अब इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है, अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूं। इसका आंसर होगा उपरोक्त तो दोनों कथन सत्य हैं। जो पहला और दूसरा कथन दिया जा रहा है ये दोनों ही कथन सत्य हैं। अब इसके बारे में थोड़ी सी जैसे कि मैं यहाँ पर टिप्पणी देता हूं, आप भी कुछ ना कुछ दिया करें। आज भी जगन्नाथ की जो काष्ठ प्रतिमा है ये स्थानीय जनजातीय लोगों द्वारा बनाई जाती है और इससे यह पता चलता है, इसका इससे यह तात्पर्य निकलता है कि जगन्नाथ मूलतः एक स्थानीय देवता थे जिन्हें आगे चल करके विष्णु का रूप मान लिया गया। ये कोई अवतारी पुरुष थे या नहीं थे इस पर मैं नहीं बोलना चाहूंगा, लेकिन इतना तो कह सकता हूं और ये सभी लोग कहते हैं, एनसीईआरटी में भी दिया गया है, अन्य पुस्तकों में भी दिया गया है कि ये एक स्थानीय देवता माने गए थे, स्थानीय देवता थे और इन्हें आगे चल करके विष्णु का रूप मान लिया गया था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह को। छठा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि जिन्होंने भी उड़ीसा को जीता, जैसे कि मराठे हैं, मुगल हैं, अंग्रेज हैं और अंग्रेज, इन सब इन सभी लोगों ने जगन्नाथ मंदिर पर अपना नियंत्रण स्थापित करने का प्रयत्न किया। अब इनके प्रमुख उद्देश्यों के संदर्भ में तीन कथन दिए जा रहे हैं। अब बताना है आपको कि तीनों में से कौन सा कथन सत्य है। एक मिनट इस क्वेश्चन को फिर से समझ लीजिएगा। देखिएगा, जिसने भी उड़ीसा को जीता था उन सभी लोगों ने जो जगन्नाथ मंदिर है इस पर अपना नियंत्रण स्थापित करने का प्रयत्न किया था, ठीक है। अब क्यों नियंत्रण स्थापित करना चाहते थे, इसके लिए यहाँ पर तीन कथन दिए जा रहे हैं, आपको बताना है कि कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। तो पहला कथन दिया जा रहा है मंदिर की धन संपदा के कारण, ठीक है, या फिर और दूसरा कथन दिया जा रहा है कि मंदिर का सामाजिक एवं राजनीतिक मामलों पर महत्व के कारण, या फिर तीसरा कथन मंदिर पर नियंत्रण करने से स्थानीय जनता के द्वारा उनके शासन को मिलने वाली स्वीकार्यता। अब इन तीनों कथनों में से जो कथन सत्य है वह पहला कथन असत्य है, क्योंकि धन के कारण वहां पर जो तो इसको इस पर अपना आधिपत्य स्थापित नहीं करना चाहते थे, इस पर अपना जो तो नियंत्रण स्थापित नहीं करना चाहते थे, ठीक है। कथन दो और तीन जो है ये दोनों सत्य हैं। देखिएगा, ज्यों ज्यों जो जगन्नाथ मंदिर है ये तीर्थ यात्रा के केंद्र के रूप में महत्व देता गया, मतलब एक महत्वपूर्ण स्थल बनता चला गया, सामाजिक और जो राजनीतिक मामले हैं इनमें भी इसकी सत्ता बढ़ती चली गई। और जिन्होंने भी उड़ीसा को जीता था, जैसे कि मराठे हैं, मुगल हैं या फिर अंग्रेज हैं, इन सभी लोगों ने इस मंदिर पर अपनी मतलब अपना नियंत्रण स्थापित करने का पूर्ण प्रयत्न किया।
अब ऐसा क्यों किया? तो इन लोगों का मानना था कि जो भी व्यक्ति इस मंदिर पर अपना जो तो एक अपना नियंत्रण स्थापित कर लेगा, ठीक है, उसको स्थानीय जनता का जो तो समर्थन मिल जाएगा, वो अपनी स्थानीय जनता के मन में अपना शासन बैठा सकेगा और उनके मन के हिसाब से अपना राज कर सकेगा, ठीक है, उनका शासन जो है स्थानीय जनता स्वीकार कर लेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि राजस्थान के संदर्भ में चारण भाट, क्या चारण भाट कौन लोग हैं? ऑप्शन ए व्यापारी, ऑप्शन बी शिल्पकार, ऑप्शन सी कहानी काव्य एवं गीत गाने वाले लोग, ऑप्शन डी योद्धा। अब इन चारों में से कौन सा कथन, सॉरी कौन सा ऑप्शन सही है, अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूं। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, अर्थात कहानी काव्य एवं गीत गाने वाले लोग। अब इनके बारे में तो फुल डिटेल एनालिसिस दिया गया है क्योंकि ये थोड़े से महत्वपूर्ण थे उस समय के, तो इनके बारे में मैंने लिख लिया है। अक्सर ये माना जाता है कि जो राजपूत थे, राजपूतों ने राजस्थान को एक विशिष्ट संस्कृति प्रदान की थी और ये संस्कृति परंपराएं वहां पर वहां के शासकों के आदर्शों और जो अभिलाषाओं हैं इनके साथ ही घनिष्ठता से जुड़ी हुई थी, ठीक है। लगभग आज से कई वर्ष पूर्व आठवीं शताब्दी से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पर राजपूतों का शासन रहा है। अगर देखोगे तो राजस्थान पर अधिकतर राजपूतों का ही शासन रहा है और ये शासन उन सूरवीरों के आदर्शों को अपने हृदय में संजोए रखता है, संजोए रखते हैं जिन्होंने रण क्षेत्रों में बहादुरी से लड़ते हुए अक्सर मृत्यु का वरण किया है। मतलब अगर आप देखेंगे तो राजपूत का, राजपूत लोगों का इतिहास बहुत ही बड़ा है, ठीक है। और राजस्थान में जितने भी लोगों ने वहां पर राज किया है, इन लोगों ने हमेशा जो तो अपनी जान पर खेल करके इसकी रक्षा की है और इसका इतिहास भी हम लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। और राजपूत सूरवीरों की कहानियों में कई सारे काव्य गीत जो तो गाए गए हैं, काव्य कहे गए हैं और वो आज भी सुरक्षित हैं। और ये विशेष रूप से प्रशिक्षित चारण भाट जो होते हैं थे उनके द्वारा ही गाए जाते थे, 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 ठीक है। और ये काव्य, ये काव्य एवं गीत ऐसे सूरवीरों की स्मृतियों को सुरक्षित रखते थे, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा क्योंकि जो चारण भाट थे वो वीर पुरुषों के स्मृतियों में उनके लिए कुछ कहानियां, कुछ काव्य, कुछ गीत, कुछ गाने आदि चीजों को गाते थे, ठीक है, रचते थे फिर गाते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट आप सभी लोगों के सामने और इसमें पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी नृत्य शैली मुख्य रूप से उत्तर भारत के भूभाग में से जुड़ी है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं और इसका जो ऑप्शन ए है वो बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात कथक नृत्य शैली, ठीक है, उत्तर भारत के अनेक भूभाग से जुड़ी है। जो ये कथक नृत्य शैली है ये उत्तर भाग के अनेक भूभागों से जुड़ी हुई है और कथक शब्द कथा शब्द से निकला है जिसका प्रयोग संस्कृत तथा अन्य भाषाओं में कहानी के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर नाइन आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि कथक से संबंध कथक के संबंध में दिए गए ये तीन कथन, इन तीनों में से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है, ठीक है। तो पहला कथन दिया जा रहा है, कथक मूल रूप से उत्तर भारत के उत्तर भारत के मंदिर में कहानी सुनाने वाली एक जाति थी। क्या जाति थी? इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है कि कथाकार अपने हाव भाव और संगीत से अपने कथावाचकों को अलंकृत करते थे। इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है कि इसके अंतर्गत सीताराम और पौराणिक आख्यान लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे। अब इन तीनों में से जो कथन सत्य है वह पहला और दूसरा। जो तीसरा कथन है ये वाला असत्य है, क्योंकि इसमें श्री राम जी की अगर देखा जाए तो ज्यादा वो जो तो भूमिका नहीं थी, ठीक है। देखते हैं इसमें है क्या, पूरी कहानी क्या है सीताराम की यहाँ पर बताई जा रही है और लोकनाट्य भी कहा जा रहा है, पूरा देखते हैं, ठीक है। तो कथक मूल रूप से अगर देखा जाए तो उत्तर भारत के मंदिरों में कथा कहानी सुनाने वालों की एक जाति हुआ करती थी। ये बिल्कुल सही बात कही गई है, एक जाति के लोग हुआ करते थे जो कि कथक कहलाती थी, ठीक है। और ये कथाकार अपने हाव भाव और जो संगीत है इनसे जो तो कथावाचक को अलंकृत किया करते थे, ठीक है। और देखिए जो कथक जाति के लोग जो होते थे ये अपने क्या करते थे, वहां पर कथक दिखाते थे, संगीत दिखाते थे और काफी सारी अपनी अलग-अलग तरह की कथा वाचक करते थे। तो इससे जो वहां के कथावाचक लोग होते थे, ठीक है, वो इनसे प्रभावित होते थे, ठीक है, और इनसे खुश भी होते थे, ठीक है। इसके बाद में पंद्रहवीं तथा सोलहवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन के प्रसार के साथ साथ कथक एक नृत्य शैली का रूप धारण करने लगा था, ठीक है। इसके बाद में राधा कृष्ण के पौराणिक आख्यान यहाँ पर दिया जा रहा है कि सीता राम के पौराणिक आख्यान है क्या, राधा कृष्ण के पौराणिक आख्यान कहानियों लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे, जिन्हें रामलीला कहा जाता था, ठीक है। रामलीला में लोक नृत्य के साथ कथक कलाकार के मूल हावभाव जुड़े होते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। दसवां प्रश्न भी आप सभी लोगों के सामने है और उसमें पूछा जा रहा है कि कथक निम्न में से किन परंपराओं अर्थात घरानों में से घरानों में मुख्य रूप से फूला फला। इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। एक जयपुर घराना, दो भोपाल घराना, तीन ग्वालियर घराना और चौथे में है लखनऊ घराना। अब इन चारों में से जो कथन सत्य है वह केवल एक और चार, अर्थात जयपुर और लखनऊ घराना। इनमें से जो ग्वालियर और भोपाल घराना दिया जा रहा है यहाँ पर यह मुख्य रूप से नहीं फूला फला। कहां पर फूला फला? जयपुर और लखनऊ घराने में। अब पूरा मैटर क्या है तो इसको भी देख लीजिएगा। मुगल बादशाहों और उनके अभिजातों के शासनकाल में कथक नृत्य राज दरबार में प्रस्तुत किया जाता था। कहां पर? राज दरबार में इनके यहाँ प्रस्तुत किया जाता था, जहां पर इन नृत्य इस नृत्य ने अपने वर्तमान अभिलक्षण अर्जित किए थे और वह एक विशिष्ट नृत्य शैली के रूप में विकसित भी हुआ था, ठीक है। और आगे चल करके ये दो घरानों, पहला कौन सा है जयपुर घराना था और दूसरा लखनऊ घराना, ठीक है। राजस्थान का ही जयपुर घराना है और राजस्थान के जयपुर घराने के राज दरबारों में और लखनऊ में अवध के अंतिम नवाज बादिद वाजिद अली शाह के संरक्षण में यह एक कला का रूप धारण कर लिया था इसने, ठीक है, एक कला के रूप में उभरा था। और स्वतंत्रता स्वतंत्रता प्राप्त के बाद में इसे छह शास्त्रीय नाट्य रूपों में मिलाया गया था, ठीक है, इसको मान्यता दी गई थी। तो कथक का पूरा इतिहास क्या है, इस पर एक अगर आप लोग चाहें तो इस पर मैं एक मैं एक स्पेशल वीडियो बना सकता हूं, लेकिन आप यहां पर समझ सकते हैं कि जो एक कथक था पहले एक जाति हुआ करती थी, इसके बाद में धीरे धीरे इसने क्या किया कि लोगों का मन मोहना शुरू कर दिया। फिर ये जो मुगल बादशाह थे उनके दरबारों में जाकर के अपनी नृत्य शैली को प्रस्तुत करते थे। फिर धीरे धीरे ये कहाँ पर फूले फले, जयपुर घराने में, और इसके बाद में जो लखनऊ घराना है यहाँ पर फूले फले। इसके बाद में जो नवाब वाजिद अली शाह है इसके संरक्षण में ये एक प्रमुख कला का रूप इसने धारण किया। और फिर इसके बाद में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश में जो छह शास्त्रीय नाट्य छह शास्त्रीय नाट्य दिए गए थे जो हैं उसमें से एक इसका नाम है, ठीक है, छह शास्त्रीय नाट्य रूपों में मान्यता इसे मिली थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को। ग्यारहवें प्रश्न में आपको लघु चित्रकला के संदर्भ में दो कथन दिए जा रहे हैं और आपको बताना है कि इन दो कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है, लघु चित्र छोटे आकार के चित्र होते हैं जिन्हें आमतौर पर जल रंगों से कपड़े या कागज पर चित्रित किया जाता है। दूसरा कथन है, प्राचीनतम लघु चित्र ताड़ पत्रों अथवा लकड़ी के तक, तख्तियों पर चित्रित किए गए थे। अब इन दोनों में से जो ऑप्शन सही है वह ऑप्शन एक व दो दोनों, अर्थात उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। अब पूरा मैटर क्या है, तो प्राचीनतम लघु चित्र ताड़पत्रों अथवा लकड़ी के तख्तियों पर चित्रित किए जाते थे। जो पुराने समय में लघु चित्र होते थे, छोटे मोटे चित्र वाले, वो ताड़पत्रों पे अपने या तो चित्रित किए जाते थे और या फिर वो लकड़ी की जो तख्तियां होती थी उन पर चित्रित किए जाते थे। और इनमें से सर्वाधिक सुंदर चित्र पश्चिम भारत में पाए जाते थे, जिन्हें जैन जैन ग्रंथों जैन ग्रंथों को सचित्र बनाने के लिए प्रयोग किया जाता था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि मुगल कालीन चित्रकला से संबंधित दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है कि अकबर, जहांगीर एवं शाहजहां ने कुशल चित्रकारों को संरक्षण प्रदान किया, जो कि प्राथमिक रूप से इतिहास एवं काव्यों की पांडुलिपियां चित्रित करते थे। इसके बाद में दूसरा कथन है, पांडुलिपियों में दरबार के दृश्य, लड़ाई तथा लड़ाई तथा शिकार के दृश्य और सामाजिक जीवन के अन्य पहलू चित्रित किए जाते थे। अब इन दोनों कथनों में से जो कथन सत्य है वह उपरोक्त दोनों, ठीक है, जो अकबर, जहांगीर और जो शाहजहां है, इन्होंने कुशल चित्रकारों का संरक्षण किया था, जो कि वहां पर प्राथमिक रूप से इतिहास और जो काव्य इनकी पांडुलिपियों को चित्रित करते थे। और इसके बाद में जो वहां की पांडुलिपियां थीं, पांडुलिपियों में दरबार के दृश्य हैं, इसके बाद में लड़ाई है और शिकार है, लड़ाई शिकार है, इसके बाद में दृश्य, शिकार के दृश्य हैं और सामाजिक जीवन और अन्य कई सारे पहलू को चित्रित किया जाता था, ठीक है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तेरहवें प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि मुगल साम्राज्य के पतन के साथ चित्रकला के क्षेत्र में निम्नलिखित में से क्या प्रभाव पड़े। पहला कथन दिया जा रहा है कि मुगलों की कलात्मक रुचियों ने दक्षिण के क्षेत्रीय दरबारों और राजस्थान के दरबारियों को प्रभावित किया। और दूसरा कथन है, मुगल साम्राज्य के पतन के साथ चित्रकार मुगल दरबार छोड़कर चले गए, नए उभरने वाले छोड़कर नए उभरने वाले क्षेत्रीय राज्यों की क्षेत्रीय राज्यों के दरबारों में चले गए, ठीक है। अब इन दोनों कथनों में से जो कथन सत्य है वह उपरोक्त दोनों कथन, ठीक है। तो इसके बारे में अब आप पूरी डिटेल एनालिसिस लीजिएगा। देखिए जो मुगल साम्राज्य था, मुगल साम्राज्य में जितने भी बादशाह हुए हैं, जितने भी वहां के राजा बने हैं, वो सभी लोग चित्रकार के विषय में थोड़ी सी ज्यादा ही अपनी प्रेम भावना रखते थे, ठीक है। और मुगल दरबार में जो भी चित्रकार थे, ठीक है, वो मुगल दरबार छोड़ करके नए उभरने वाले क्षेत्रों में चले गए थे। क्यों? क्योंकि मुगल साम्राज्य का पतन होने लगा था। जब मुगल साम्राज्य का पतन होने लगा था तो वहां के जो चित्रकार थे वो नए उभरने वाले राज्यों में चले गए थे। और परिणाम ये निकला था कि मुगलों की जो कलात्मक रुचियां हैं, ठीक है, कलात्मक जो रुचियां हैं, उन्होंने दक्षिण के क्षेत्रीय दरबारों और राजस्थान के राजपूती दरबारों को प्रभावित किया था। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने अपनी विशिष्ट विशेषताओं को भी सुरक्षित रखा था और उनका विकास भी किया था। मुगल उदाहरणों का अगर अनुसरण करते हैं तो मुगल उदाहरणों का अनुसरण करते हुए शासकों तथा उनके बाद उनके दरबारों के दृश्य चित्रित किए जाते थे। अर्थात जब ये सारे चित्रकार नए उभरने वाले राज्य में चले गए तो इन लोगों ने मुगल की जो अवधारणा थी उनको याद करते हुए, उन्हीं को समझते हुए अपने अपने राज्य, अपने अपने राज्य के अपने दरबारों को चित्रित किया था इन लोगों ने, ठीक है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर चौदह और इसमें पूछा जा रहा है कि चित्रकला की बसोहली शैली का विकास किस जगह पर हुआ था। इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हिमाचल। तो इन चारों में से जो ऑप्शन सही है वो है ऑप्शन डी, अर्थात इसका विकास हुआ था हिमाचल में, ठीक है। अब कैसे? तो आधुनिक हिमाचल के इर्द गिर्द हिमालय की तलहटी के इलाके में सत्रहवीं शताब्दी के बाद वाले वर्षों में लघु चित्रकला की एक साहसपूर्ण एवं प्रभाव प्रबल शैली का विकास हुआ था, जिसका नाम दिया गया था बहो बसोहली शैली, ठीक है, इसको बसोहली शैली कहा गया था। और यहाँ जो सबसे लोकप्रिय पुस्तक चित्रित की गई थी वो थी भानुदत्त की राजमंज राजमंजरी, ठीक है, रा, रसमंजरी, राजनी रसमंजरी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि चित्रकला की कांगड़ा शैली किससे संबंधित है। ऑप्शन ए राजपूत चित्रकला, ऑप्शन बी पहाड़ी लघु चित्रकला, ऑप्शन बी ऑप्शन सी मुगलकालीन चित्रकला, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वह है ऑप्शन बी, अर्थात पहाड़ी लघु चित्रकला। अब इसको भी पूरा समझिएगा। हिमाचल की जो पहाड़ी है, ठीक है, हिम, हिम, सॉरी हिमालय, ठीक है, हिमालय की पहाड़ी में पंजाब और जम्मू के पहाड़ी इलाकों से विकसित में विकसित हुई चित्रकला को पहाड़ी चित्रकला कहते थे। जब नादिर शाह ने आक्रमण किया था दिल्ली पर, और जब नादिर शाह के आक्रमण और दिल्ली विजय के परिणाम स्वरूप मुगल कलाकार मैदानी इलाकों में चले गए थे, मैदानी इलाकों की अनिश्चितताओं से बचने के लिए पहाड़ी इलाकों की ओर पलायन कर गए थे। सॉरी, यहाँ पर मैं चले गए थे बोल गया था, ये मैदानी इलाकों में क्या हुआ था, जब नादिर शाह ने आक्रमण किया था तो जो ये दिल्ली पर जो भी चित्रकार थे वहां के, ठीक है, और वहां के जो कलाकार थे उन सभी लोगों ने क्या किया था, मैदानी इलाकों को छोड़ करके पहाड़ी इलाकों की ओर पलायन कर लिया था। और इसका परिणाम ये निकला था कि वो वहां पर रह करके एक शैली का विकास करने लगे थे, और वहां पर जो शैली का इन्होंने विकास किया था उसका नाम दिया गया था कांगड़ा शैली, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 को। सोलहवां प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और उसमें पूछा जा रहा है कि चित्रकला की कांगड़ा शैली के संदर्भ में दो कथन दिए जा रहे हैं और इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। तो पहला कथन दिया जा रहा है कि चित्रकला की कांगड़ा शैली के संदर्भ, सॉरी, पहला कथन है 18वीं सदी के मध्य तक कांगड़ा के कलाकारों ने एक नई शैली विकसित की तथा उसकी प्रेरणा के स्रोत वहां के वैष्णव परंपराएं थीं, ठीक है। इसके बाद में दूसरा जो कथन दिया जा रहा है वो ये है कि कांगड़ा शैली की विशेषता ठंडे नीले और हरे रंगों सहित कोमल रंगों कोमल रंगों का प्रयोग और विषयों का काव्यात्मक निरूपण। अब इन दोनों कथनों में से जो कथन सत्य है वह है उपरोक्त दोनों कथन। अब इसको पूरा समझिएगा। जब 18वीं सदी थी तब की बात है ये, 18वीं सदी के मध्य भाग तक कांगड़ा के जो कलाकार हैं उन्होंने एक नई शैली एक नई शैली विकसित की थी, जिसके लिए जिसने लघु चित्रकारी में एक नई जान डाल दी थी। उनकी प्रेरणा का स्रोत वहां के वैष्णव परंपराएं थीं, जो कि ठंडे नीले और हरे रंगों सहित कोमल रंगों का प्रयोग करते हुए प्रयोग और विषय पर काव्यात्मक निरूपण कांगड़ा शैली की विशेषता थी, ठीक है। कांगड़ा शैली की विशेषता ये थी कि वहाँ के जो ठंडे और नीले हरे रंग हैं और जो कोमल रंग हैं, इन सभी को मिलाकर के वहाँ की जो काव्यात्मक निरूपण है, इन सभी को मिलाकर के एक नई तरह की शैली को बनाना, ठीक है। तो ये कुछ अलग टाइप का, ये वैसे आपके एग्जाम में नहीं आएगा, इतना ध्यान मत दीजिएगा इस पर, ठीक है। और इसके बाद में आपको मिलता है क्वेश्चन नंबर 70 और इसमें पूछा जा रहा है कि बंगाली भाषा का उद्भव किस भाषा से हुआ है। Option A Sanskrit, option B Urdu, option C Telugu, option D Tamil. अब इन चारों कथनों में से जो कथन सत्य है वो ऑप्शन ए, सभी भाषाओं का उद्भव हुआ है इससे संस्कृत से, ठीक है। आप किसी भी भाषा को ले लीजिएगा, सभी भाषा का उद्भव हुआ है संस्कृत से, ठीक है। तो बंगाली भाषा संस्कृत से निकली हुई मानी जाती है, ठीक है। ईसा पूर्व जब चौथी तीसरी शताब्दी से बंगाली बंगाल और मगध के बीच में वाणिज्यिक संबंध स्थापित होने लगे थे, जिस कारण से संभवतः वहां की संस्कृत का प्रभाव बढ़ता चला गया था। और चौथी शताब्दी के दौरान गुप्तवंशी शासकों ने उत्तरी बंगाल पर राजनीतिक नियंत्रण करके वहां के ब्राह्मणों को बसाना शुरू कर दिया था। ठीक है, वहां पर जब ब्राह्मणों को बसाना शुरू कर दिया गया था तब इस प्रकार की गंगा, इस प्रकार गंगा की मध्य घाटी के भाषाई तथा संस्कृत प्रभाव की अधिक प्रबलता हो गई थी। और सातवीं शताब्दी में चीनी यात्री हुएनसांग ने यह पाया था कि बंगाल में सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा है। अब हुआ क्या था, जब वहां पर ब्राह्मण लोग चले गए थे यहाँ पर, तो ब्राह्मण लोगों ने अपनी भाषा को बोलना शुरू कर दिया और वहां की स्थानीय भाषा तो थी, इन स्थानीय भाषा और संस्कृत भाषा, इन दोनों लोगों ने मिलकर के एक नई भाषा का उद्भव किया था, ठीक है, जो कि बंगाली भाषा वहां पर कहलाई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। अठारहवां प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि आधुनिक बंगाली भाषा के विकास में किन भाषाओं का योगदान रहा है। Option A Sanskrit, option B Farsi, option C जनजातीय भाषा, ऑप्शन डी, सॉरी यहाँ पर एक दो तीन चार में ए बी सी डी बोल रहा हूँ, ठीक है। तो पहली है संस्कृत, दूसरी फारसी, तीसरी जनजातीय, चौथी है यूरोपीय भाषा। और इन चारों में से जो भाषा सही है वह है उपरोक्त तो सभी, इन सभी भाषाओं ने, इन सभी भाषाओं का योगदान है इसमें, ठीक है। अब है क्या पूरा तो समझिएगा। यद्यपि बंगाली भाषा का उद्भव संस्कृत से ही हुआ है, पर अनेक विकास क्रम में यह अनेक अवस्थाओं से गुजरी है, ठीक है। संस्कृत के अलावा गैर संस्कृत शब्दों का एक विशाल शब्द भंडार जो कि जनजातीय भाषाओं, जनजातीय भाषाओं, फारसी और यूरोपीय भाषाओं सहित अनेक स्रोतों से इसे प्राप्त हुआ है, ठीक है। और आधुनिक बंगाली का हिस्सा ही बन गई है आज, ठीक है। तो क्या है कि देखिए बंगाल में जो लोग जाते थे, जैसे कि ब्राह्मण पहुंच गए, ब्राह्मणों ने अपनी संस्कृत भाषा रख दी, बंगाल की वहां पर एक भाषा थी, और फारसी भी आ गई, जनजातीय भाषा तो वहां पर थी, इसके बाद में यूरोपीय भाषा भी आ गई, तो सभी भाषाओं ने मिलकर के एक भाषा का निर्माण किया जो थी बंगाली भाषा। तो इसीलिए इन सभी भाषाओं का इसमें जो तो संकलन है, सभी भाषाओं का योगदान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 और इसमें पूछा जा रहा है कि महा सॉरी मंगल काव्य किस क्षेत्र से संबंधित साहित्य कृति है? Option A Bihar, option B Bengal, option C Tamil Nadu, option D Assam. और इसका जो ऑप्शन बी है ये बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात बंगाल की, ठीक है। तो इसको भी समझिएगा, संस्कृत महाकाव्य का बंगाली बंगाली भाषा के लिए में किए गए अनुवाद को मंगल काव्य कहते हैं, ठीक है। इसको मंगल काव्य कहा जाता है किसको? संस्कृत महाकाव्य का बंगाली भाषा में अनुवाद को, ठीक है। और जो कि शाब्दिक अर्थों में अगर देखा जाए तो शाब्दिक अर्थों में शुभ यानी कि मांगलिक, और काव्य का अर्थ होता है स्थानीय देवी देवताओं के संबंध में, ठीक है। तो स्थानीय देवता देवी देवताओं के संबंध में ये एक जो तो काव्य रचा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 20 आप सभी लोगों के सामने, और इस प्रश्न पर आप लोगों को टिप्पणी करनी है।
इसमें पूछा जा रहा है कि बंगाली साहित्य के संदर्भ में दिए गए दो कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है, बंगाली के प्रारंभिक साहित्य को दो श्रेणियों में बांटा जा सकता है, एक श्रेणी संस्कृत की श्रेणी तथा दूसरी श्रेणी जो है वो है स्वतंत्र, ठीक है। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है कि पहली श्रेणी में संस्कृत काव्यों के अनुवाद, मंगल काव्य और भक्ति साहित्य समाहित है और दूसरी श्रेणी में जो तो नाथ साहित्य शामिल है। अब इन दोनों में जो कथन सत्य है वो होगा उपरोक्त दोनों कथन, ठीक है। इसमें उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं, तो इसको समझिएगा। बंगाल के, बंगाली के प्रारंभिक साहित्य में दो श्रेणियां, जो कि जो बंगाल का प्रारंभिक साहित्य है इसको मुख्य रूप से दो श्रेणियों में बांटा गया है, ठीक है, बांटा जा सकता है। इसकी जो पहली श्रेणी है वो है संस्कृत महाकाव्य के अनुवाद की, ठीक है, जो कि मंगल काव्य और जो तो साहित्य जैसे, जैसे कि गौड़ीय वैष्णव आंदोलन के नेता, ठीक है, और चैतन्य देव की जनजातियां जीवनियां हैं, ये शामिल हैं। इसके बाद जो दूसरी श्रेणी आती है इसमें नाथ साहित्य शामिल है, जैसे कि गोपी चंद्र के गीत, धर्म ठाकुर की पूजा, इनसे संबंधित कहानियां, परंपराएं और जो लोक कथाएं हैं इनकी गाथा मिलती है इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 आप सभी लोगों के सामने है और इसमें पूछा जा रहा है कि बंगाली साहित्य के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है, बंगाली के प्रारंभिक साहित्य की पहली श्रेणी में सॉरी श्रेणी के ग्रंथों का काल निर्धारण करना अपेक्षाकृत सरल है क्योंकि ऐसी पांडुलिपियां पाई गई हैं। दूसरा कथन दिया जा रहा है कि दूसरी श्रेणी की कृतियां मौखिक रूप से सुनी, कही सुनी जाती थी, इसलिए इसका काल निर्धारण करना सही सही नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा। चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूं। इसका आंसर होगा उपरोक्त तो दोनों कथन सत्य हैं। जो पहली श्रेणी बंगाल की जो भाषा है उसकी जो पहली श्रेणी वाली है इनका काल निर्धारण करना सरल है क्योंकि इनकी जो पांडुलिपियां हैं वो आज पाई गई हैं और उसमें लिखा है कि ये ये जो रचनाएं हैं ये किस कालावधि में लिखी गई हैं। जबकि जो दूसरी वाली जो मौखिक है, जो दूसरी वाली कृतियां हैं, जो दूसरी श्रेणी है, ये कृतियां मौखिक हैं, इनको मुख के द्वारा ये तो कहा सुना जाता था, ठीक है। एक एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी को ये दिया दे जाती थी कि हाँ जैसे कि बाबा दादी हैं तो वो अपने नाती पोतों को सुना करके जाती थी और पिता जो होते थे वो अपने बेटे को सुना कर जाते थे कहानियां किससे, तो इसी प्रकार से ये मौखिक रूप से चली आ रही थी, इसलिए इनका काल निर्धारण करना सही सही नहीं किया जा सकता है क्योंकि ये पता ही नहीं कब से कब तक आ रही हैं। और वे खास करके पूर्वी बंगाल में लोकप्रिय बहुत थी, जहां पर ब्राह्मणों का प्रभाव अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत कम था, क्योंकि जहां पर ब्राह्मण हुआ करते थे वहां पर जो भी ये पांडुलिपियां जो भी कृतियां कही जाती थी उनको वे जो तो लिख दिया करते थे, ठीक है, और लिख करके एक पांडुलिपि में संजो देते थे, तो उसका काल निर्धारण करना संभव हो जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर 22 और इसमें पूछा जा रहा है कि बंगाल के संदर्भ में दिए गए दो कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। ठीक है, बंगाल एक ऐसा स्थान है जहां से आपको क्वेश्चन एक ना एक आएगा ही आएगा, तो इस पर आप लोग तो अपनी कठोर पकड़ बनाइएगा। पहला कथन दिया जा रहा है कि सोलहवीं शताब्दी में बंगाल पर मुगलों का नियंत्रण स्थापित होने पर उन्होंने कोलकाता को अपनी राजधानी बनाई। दूसरा कथन है मुगल अधिकारी और कर्मचारी लोग भूमि प्राप्त करके अक्सर उस पर मस्जिदें बना लेते थे, जो कि इन अन्य इन इलाकों में धार्मिक रूपांतरणों रूपांतरण के केंद्रों के रूप में काम आती थीं। अब इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, जल्दी से बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए इस, इसका उत्तर मैं आपको बताता हूं। इसमें पहला कथन असत्य है और दूसरा सत्य है। ठीक है, क्या है कि जो बंगाल के मुसलमान थे, इन्होंने बंगाल पर मुसलमानों ने अपना नियंत्रण स्थापित करने के बाद में जब इन्होंने अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया तो स्थापित होने पर इन्होंने पूर्वी डेल्टाई प्रदेश पर अपने अपना केंद्र भाग इसको बनाया और स्थित ढाका नगर में अपनी राजधानी को स्थापित कर दिया था और प्रशासन की भाषा फारसी रखी थी इन लोगों ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर तेईस और ये आज का ऐसा प्रश्न है जो कि आपको समझना चाहिए। दिया जा रहा है कि बंगाल की पीर श्रेणी में कौन-कौन शामिल हैं, शामिल थे, सॉरी शामिल थे। तो इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, उसमें से जो ऑप्शन डी है ये बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात उपरोक्त तो सभी पीर फाड़े जो इस देखिए इसमें आपको चार ऑप्शन दिए जाते थे और इसमें से जो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, जो हिंदू देवी देवता हैं, इसके बाद में बौद्ध देवी देवता हैं, जीवात्मा हैं, ये सभी शामिल थे किसमें, पीर श्रेणी में। ठीक है, अब इसको पूरा समझिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। पीर फारसी भाषा का एक शब्द है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है आध्यात्मिक मार्गदर्शक। और आध्यात्मिक मार्गदर्शक में हिंदू देवी देवता भी आते हैं, बौद्ध देवी देवता भी आते हैं, जीवात्माएं भी आते हैं। ठीक है, तो प्रारंभ प्रारंभ में बाहर से आकर के बंगाल में बसने वाले जो लोग थे वहां की अस्थित अस्थिर परिस्थितियों में रहने के लिए कुछ व्यवस्था और आश्वासन चाहते थे। जैसे कि कोई भी बाहर से, अब मान लीजिए कि आप यहाँ पर कोई बाहर से आएगा तो वो पहले ये चाहेगा ना कि हमको यहाँ पर कहीं पर रुकने की कोई जगह मिले। और इसी प्रकार से बंगाल में भी होता था, जो भी लोग बाहर से बंगाल में बसने के लिए आते थे वो चाहते थे कि हमको यहाँ पर बसने के लिए कुछ स्थित मतलब कुछ तो ऐसा जो तो आश्वासन मिले जिससे कि हम यहाँ पर रह सकें। ठीक है, और ये जो सुख सुविधाएं होती थी, ये सुख सुविधाएं और आश्वासन उन्हें वहां के सामुदायिक जो नेता होते थे वो प्रदान करते थे। और ये नेता लोग शिक्षकों और निर्णायकों की भूमिका भी अदा करते थे। ठीक है, और कभी-कभी ऐसा समझा जाता था कि इन नेताओं के पास में अलौकिक शक्तियां हैं और इसने और आदर से लोग इन्हें पीर कहते थे। ठीक है, क्या कहते थे, पीर कहते थे। और इस पीर श्रेणी में संत, सूफी और अन्य धार्मिक महानुभाव, शासी, उपनिवेशी और इसके अंदर देवत्व प्राप्त सैनिक एवं योद्धा और विभिन्न हिंदू धर्म के बौद्ध, विभिन्न हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म के देवी देवता, यहाँ तक कि जीवात्माएं भी शामिल थीं। और पीरों की पूजा पद्धतियां बहुत लोकप्रिय थीं, बहुत लोकप्रिय हो गई थी और हो गई और इनकी मजारें बंगाल में सर्वत्र पाई जाती हैं आज भी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर 24 और इसमें पूछा जा रहा है कि दो चाला और दो चाला स्थापत्य कला श्रेणी शैली का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसके लिए भी यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, उसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा। अभी बंगाल के विषय में बात कर रहे हैं तो बंगाल की होगी ना, तो बंगाल के, बंगाल में मंदिरों की शक्ल या फिर आकृति बंगाल की छप्पर झोपड़ियों की तरह दो चाला अर्थात दो छतों वाली, और चौचाला का अर्थ होता है चार छतों वाली होती थी। जो बंगाल में मंदिर हैं, मंदिरों की जो शक्ल है, उनकी जो आकृति है, ठीक है, तो वहाँ के छप्परों झोपड़ियों की तरह होती थी। और इन्हों इनके अंदर जो तो मंदिर के स्थल स्वरूप, मंदिर की स्थापत्य कला में विशिष्ट बंगाली शैली का प्रादुर्भाव हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जो वहाँ की ये जो बंगाल के जो बनाए गए हैं मंदिर, इसके कारण से क्या है कि यहाँ पर जो बंगाल की स्थापत्य कला है, ठीक है, इसके कारण जो उसका यहाँ पर इसके अंदर प्रादुर्भाव दिखाई देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिलता है पच्चीसवां प्रश्न और इसमें पूछा जा रहा है कि बंगाल के संदर्भ में दो कथन और दिए जा रहे हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है, बंगाल में यूरोप की व्यापारिक कंपनियों के आ जाने से नए आर्थिक अवसर पैदा हुए। और दूसरा कथन है, जिस कारण निम्न सामाजिक समूह जैसे कालू जो कि तेल वाला तेली कहा जाता है इसको, इसके बाद में केसरी जो कि धातु घंटा के कारीगर थे, इन्होंने कालू और केसरी ने इन अवसरों का लाभ भी उठाया। तो इन दोनों में से जो कथन सत्य है वह उपरोक्त दोनों, ठीक है। अब पूरी बात यह है कि बंगाल में यूरोपीय व्यापारी कंपनियां जो थी उनके आ जाने से यहाँ पर नए नए आर्थिक जो अवसर हैं वो पैदा हुए थे, और जिस कारण से निम्न सामाजिक समूह जैसे कि कालू तेली, केसरी, उसके बाद धातु घंटा के कारीगर हैं, इन्होंने एक नए अवसर का लाभ उठाया था। जैसे जैसे लोगों की सामाजिक आर्थिक स्थिति सुधरती गई थी, उन्होंने विभिन्न स्मारकों के निर्माण के माध्यम से अपनी प्रतिष्ठा की घोषणा कर दी थी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के 26वें प्रश्न को। और ये प्रश्न आप सभी लोगों को जो तो याद रखना चाहिए, सभी प्रश्न याद रखने चाहिए, इंपॉर्टेंट है सभी, ठीक है। तो 26वें प्रश्न में पूछा जा रहा है कि बंगाल के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। फिर से वही प्रश्न, और इसमें भी दो कथन दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो पहला कथन है, बंगाल में स्थानीय देवी देवता जो कि वहां के गांव छप्पर वाली झोपड़ियों में पूजे जाते थे, अठारहवीं सदी, अठारहवीं उन्नीसवीं सदी में उनकी प्रतिमाएं मंदिर में स्थापित की जाने लगी। पहला कथन ये है। और दूसरा कथन है, इन मंदिरों की शक्ल या आकृति बंगाल की झोपड़ियों की तरह दो चाला अर्थात दो छतों वाली और चौचाला का अर्थ है चार छतों वाली होती थी। तो इन दोनों में से जो कथन सत्य है वह उपरोक्त दोनों, ठीक है, इसमें उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। और इसके बाद सत्ताईसवां आज का हमारा लास्ट प्रश्न है, ठीक है। तो दिया जा रहा है कि जो भी स्थानीय देवी देवता वहां पर पहले गांव में जो कि छान छप्पर में के छान छप्पर वाली झोपड़ियों में पूजे जाते थे, अर्थात अपने अपने घरों में जो लोग पूजते थे, उनको ब्राह्मणों की मान्यता देने के बाद में उनकी प्रतिमाएं बनाई जाने लगी और उनको मंदिरों में स्थापित किया जाने लगा था। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का सत्ताईसवां प्रश्न दिया जा रहा है कि नीचे दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है, मछली एवं चावल को गरीब बंगाली की भोजन सूची में मुख्य स्थान प्राप्त है। दूसरा कथन है, बंगाली साहित्य एवं स्थापत्य में मछली का कहीं भी उल्लेख नहीं किया गया। और तीसरा कथन है, बंगाली ब्राह्मणों को मछली का भोजन, मछली को भोजन में शामिल करने की अनुमति थी। अब इन तीनों कथनों में से जो कथन सत्य है वह पहला और तीसरा, दूसरा कथन असत्य है, ठीक है। अब बात कुछ ऐसी है कि बंगाल बंगाल एक नदी तटीय मैदान है और यहाँ पर जो मछलियाँ हैं, इसका मछली एवं धान की उपज बहुत ही तादाद बहुत तादाद में होती है, क्योंकि मछली देखिए जो भी नदी तटीय मैदान होंगे जहाँ पर जिसके पास में नदी होगी वहाँ पर क्या है कि न, न, नदी में मछलियाँ होंगी और नदी से जल अत्यधिक मिलता रहता है, तो वहाँ पर जो तो धान की उपज भी होती रहेगी, ठीक है। तो बंगाल एक नदी तटीय मैदान है और यहाँ पर मछली और धान की उपज बहुत आयत में होती है और मछली पकड़ना भी यहाँ का एक बहुत ही प्रमुख धंधा है। और वहां पर देखा जाए तो बंगाली साहित्य में मछली का स्थान स्थान पर उल्लेख हमको मिलता है और मंदिरों मंदिरों और बौद्ध विहारों की दीवारों पर जो कि मिट्टी की बनी थी वहां पर मिट्टी की पट्टियां लगी हैं, ठीक है, पट्टियां लगी हैं, उनमें मछलियों को साफ करते हुए और टोकरी में भर करके बाजार ले जाते हुए दर्शाया गया है। ब्राह्मणों को सामिष भोजन करने की अनुमति नहीं थी वहां पर, जो कि यहाँ पर तीसरा कथन दिया जा रहा है कि ब्राह्मणों को मछली खाने की अनुमति दी गई थी एक विशेष प्रकार की। तो वहां पर क्या था कि जो ब्राह्मण थे उनको सामिष भोजन खाने की अनुमति नहीं थी, अर्थात मांसाहारी भोजन नहीं खा सकते थे। लेकिन क्या था कि वहां की स्थानीय आहार को देखते हुए, लोकप्रियता को देखते हुए कुछ ब्राह्मणों ने, जो ऐसे ब्राह्मण थे, ब्राह्मण धर्म के जो विशेषज्ञ थे, उन लोगों ने वहां पर रह रहे ब्राह्मणों को जो तो इससे, इस निषेध से ढील दे दी थी। और बृहद धर्म पुराण के और बृहद धर्म पुराण जो कि बंगाल में रचित हुआ है, ये तेरहवीं सदी का एक साहित्य संस्कृत ग्रंथ है। इसमें ब्राह्मणों को कुछ खास किस्म की मछली खाने की अनुमति दी गई थी, ठीक है। तो क्या है कि अगर आप ब्राह्मण हो, मैं भी ब्राह्मण हूँ तो इस बात को जानता हूँ, अगर आप ब्राह्मण हो और ब्राह्मण धर्म का पूरा पालन करते हो, आप ये समझते हो कि हाँ मैं ब्राह्मण हूँ, तो आपको मछली नहीं खानी चाहिए, क्योंकि ये धर्म के विरुद्ध है। आप खाते हैं, अगर अनुमति दी है तो किसी इंसान ने अनुमति दी है ना। चलिए अब उस बात को छोड़िएगा, आगे बढ़ते हैं। और आज के इस चैप्टर में हमारे इतने ही प्रश्न थे। अगर आपको एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं, इसी प्रकार के सभी चैप्टर्स के पीडीएफ लेने हैं, तो हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिएगा। Whatsapp number ये दिया गया है eight five seven seven eight eight five nine three four. और जो लोग एनसीईआरटी मतलब जब मैं क्वेश्चन पूछता हूं तो उसके आंसर देते हैं, वो लोग हमको इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज किया करें, तो हम उनको उसका पीडीएफ दे दिया करें। जो भी लोग आंसर देते हैं वो लोग मैसेज किया करें, उनको पीडीएफ दिया जाएगा, ठीक है, फ्री में दिया जाएगा। और जो लोग एनसीईआरटी के नोट्स लेना चाहते हैं उन लोगों को इसके लिए पेमेंट करना होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।